Hello everyone and welcome to MENTOR PLUS. आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि NMC BILL का क्या अपडेट चल रहा है। बहुत ही बड़ा अपडेट है और क्लियर कट अपडेट है। जिस तरह से मद्रास हाई कोर्ट में पौंडीचेरी और तमिलनाडु के PRIVATE Colleges के रिप्रेजेंटेटिव्स ने वहाँ एक पीआईएल फाइल किया था अगेंस्ट एनएमसी का जो प्रपोजल है for 50% seats in private and deemed universities. इसके अगेंस्ट में मद्रास हाई कोर्ट में एक प्ली डला हुआ है, उस पर हियरिंग हो चुकी है, लेकिन वहाँ के जस्टिस ने जो जजमेंट है रिजर्व करके रख लिया है। मतलब जजमेंट वो कभी भी दे सकते हैं, लेकिन वो डेट टाली जा रही है। इसी तरह का एक प्ली केरला हाई कोर्ट में भी केरला के PRIVATE मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से दिया गया था और उसमें भी इसके अगेंस्ट में NMC BILL के अगेंस्ट में बात की गई थी। तो उसका जजमेंट केरला हाई कोर्ट के जस्टिस ने दे दिया है और वो जजमेंट एनएमसी की एनएमसी के अगेंस्ट में है। मतलब कि 2022 सेशन के लिए केरला हाई कोर्ट की तरफ से ये जजमेंट दिया गया है कि केरला के PRIVATE Colleges में वहाँ 50% का जो गवर्नमेंट कोटा का रूल है, PRIVATE के 50% सीट्स को गवर्नमेंट ट्यूशन फ़ी के इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करना है, ये रूल वहाँ इम्प्लीमेंट 2022 में नहीं होगी। ये clear cut statement Kerala high court की तरफ से आया है। अब देखिए, बात करने वाली ये है, और ये NEET UG NEET PG दोनों के लिए अप्लीकेबल रहेगी। अगर आपको हमारी पेड गाइडेंस लेनी है या तो आपका स्कोर कम है तो 9319027483 पे आप कॉल करके हमसे सलाह ले सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। थोड़ा गैप हो गया था वीडियो डालने के लिए, लेकिन अब चैनल पे कोई भी अपडेट हो रेगुलर वीडियो जाएगी, क्योंकि रिजल्ट का भी समय आ गया है और O M R, O M R sheet जो आंसर की है वो भी जल्दी पब्लिश हो जाएगी। एनएमसी से लेकर के, क्योंकि एनएमसी अगर बिल लागू होता है तो बहुत सारे कैंडिडेट्स को जो कुछ मार्जिन से मिस कर रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेजेज को, उनको सीट मिल जाएगी आसानी से और उनके लिए एक बहुत बड़ा लॉटरी टाइप का साबित होगा। लेकिन जिस तरह से केरला हाई कोर्ट का डिसीजन आया है कि एनएमसी के अगेंस्ट गया है, लग रहा है कि मद्रास हाई कोर्ट का भी डिसीजन उससे मिलता जुलता आया है। केरला हाई कोर्ट का डिसीजन समय पे आ जाता है, एक बहुत ही डिसिप्लिन्ड स्टेट है, वहाँ पे सारी अथॉरिटीज़ बहुत ही डिसिप्लिन्ड है, कोई हिडन फी नहीं है और बहुत ही अच्छा एजुकेशन है वहाँ पे। तो दूसरी तरफ DEEMED UNIVERSITIES हैं और दूसरे स्टेट की अथॉरिटीज़ हैं। तो इस ईयर ये बिल पास हो पाए ये बहुत ही मुश्किल लग रहा है, क्योंकि पीजी काउंसलिंग की डेट पंद्रह दिन टल गई है और सेवेंथ को रिजल्ट आने वाली है यूजी की, और उसके बाद देखते हैं कि कितने दिन का समय मिलता है और उन दिनों में क्या अपडेट होता है एनएमसी से रिलेटेड, क्योंकि इसको इम्प्लीमेंट करना बहुत ही टेढ़ी खीर है। इम्प्लीमेंट तभी हो सकती है जो कॉलेजेज को लॉस हो रही है प्राइवेट सीट को गवर्नमेंट सीट में कन्वर्ट करने की के बाद, उस लॉस को अगर कंपनसेट करना है तो उनको एडिशनल मैनेजमेंट कोटा की सीट जिसकी ट्यूशन फ़ी हाई रहती है या एनआरआई कोटा की सीट देनी होगी, तभी जा कर के वो लॉस कंपनसेट होगा। तो ये एक स्ट्रेटजी जो लग रही है कि इम्प्लीमेंट इस स्ट्रेटजी के थ्रू वो इस बिल को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और ये लागू हो सकती है। तो ऐसी जानकारी के लिए चैनल पे बने रहिए और इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching, have a nice day.